टू शॉर्ट्स में वर्ड को रीड किया। ऐसे ही बे बी सनी बॉडी। तो ये एक ट्रिक है, जब हम वर्ड को टू शॉर्ट में रीड कर रहे हैं, मीन्स बीच में एक ब्रेक दे रहे हैं, then Y will sound as long E. ऐसे ही
Subscribe my channel for more educational videos. Hit the bell icon. Hello everyone, welcome to my channel. So in today's class we will study about the letter Y, the confusing letter. Is it a vowel or a consonant? So in this class we will study about the rules for understanding is it a consonant or is it a vowel. तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं।
So first of all we will read these words. Yam, try, baby. इन वर्ड्स में आपने कुछ नोटिस किया? इन तीनों वर्ड्स में Y की साउंड डिफरेंट है। इस वर्ड में अगर हम देखें, ये है यैम, तो इसमें Y की साउंड जो है वो है य, जो फोनिक्स में हमें सिखाई जाती है। इसमें हम अगर नोटिस करें ट्राई, ट्र आई, ट्राई, तो Y की साउंड क्या है? आई। अगर इसमें हम देखें बे बी, बे बी, तो इसमें Y की साउंड क्या हो गई? ई हो गई। तो आपने देखा ऐसा क्यों हो रहा है? Y की साउंड बार-बार चेंज हो रही है, वर्ड टू वर्ड चेंज हो जाती है। जैसे इसमें य है, इसमें आई है, इसमें ई है, तो इसमें अगर हम देखें तो Y क्या है? एक consonant है, राइट? Y एक consonant है। अगर हम इन दोनों वर्ड्स में देखें तो Y क्या बन जाएगा? वॉवल बन जाएगा, क्योंकि वॉवल्स क्या होते हैं? A, E, I, O and U, these are vowels. So अगर इसकी साउंड Y की साउंड आई या ई होती है तो वो क्या बन जाएगा? वॉवल बन जाएगा। इसीलिए Y के लिए कंफ्यूजन क्रिएट होती है कि हम उसको consonant बोलें या हम उसको वॉवल बोलें। तो आज हम इस कंफ्यूजन को क्लियर करेंगे। तो इसके लिए कुछ रूल्स हैं जो मैं आज आपको बताना चाहती हूँ। अगर हम इंग्लिश में कोई रूल पढ़ रहे हैं, फर्स्ट ऑफ ऑल हमें ये समझना बहुत ज़रूरी है, हम कुछ भी रूल्स या किसी चीज़ के स्टेप्स हम फॉलो कर रहे हैं तो उसके exceptions are always there. In English exceptions are always there, but एक सर्टेन स्पेसिफिक रूल्स बनाए गए हैं जिनके बेसिस पे मैक्सिमम हम वर्ड्स को समझ सकते हैं। तो अब देखिए Y की कंफ्यूजन मेन क्या है, अ वॉवल और अ consonant. Y एक वॉवल है या फिर एक consonant है, वो हम समझेंगे।
अगर Y at the beginning means word की स्टार्टिंग में है तो then it will sound as य। जैसे मैंने अभी आपको एग्जाम्पल बताया, अगर Y word की स्टार्टिंग में है then it will sound as य। We will read the examples also. See, yo, yo, yellow, yard, yam. Y is in starting of each word. If Y is in starting, then Y will sound y. All right. Next, if Y is at the last, Y कहाँ है? लास्ट में है विद वन सिलेबल। ये आपने बहुत सी वीडियोस में देखा होगा, वन सिलेबल। अब कई बार कंफ्यूजन क्या रहती है, सिलेबल क्या है, सिलेबल क्या है। मैं अगर आपको सिंपल लैंग्वेज में बताऊं तो सिलेबल इज वर्ड को अगर हम वन शॉट में रीड कर रहे हैं, मीन्स वर्ड को वन शॉट में, मीन्स हम फास्ट अगर रीड कर रहे हैं तो लास्ट वाले Y का साउंड आई निकलेगा। जैसे देखिए आप, fry, try, cry, fly, right. ये क्या है, Y की साउंड लास्ट में है तो इसको हम आई बोल रहे हैं, आई, लॉन्ग आई की साउंड इसमें आ रही है। तो इसको हम कैसे समझ सकते हैं, अगर आप वर्ड को वन शॉट में रीड कर रहे हैं और you can say if the word is short, तो आप उसको आई ट्राई करेंगे, लास्ट में आई। ऑल राइट, नेक्स्ट, अगर Y कहाँ है, लास्ट में है, इसमें भी लास्ट में है, इसमें भी लास्ट में है, but the difference is this is with one syllable and this is with two syllable. जैसे अब इसको हम रीड अगर करें तो हम इसको कैसे बोलते हैं, ट्वेंटी। देखा हमने, हमने कहाँ ब्रेक दिया, ट्वेंटी, हमने टू शॉट्स में वर्ड को रीड किया। ऐसे ही बेबी, सनी, बॉडी। तो ये एक ट्रिक है, जब हम वर्ड को टू शॉर्ट में रीड कर रहे हैं, मीन्स बीच में एक ब्रेक दे रहे हैं, then Y will sound as long E. ऐसे ही जैसे सारे नंबर्स होते हैं, आपने देखा होगा ट्वेंटी, थर्टी, फोर्टी, फिफ्टी, सब में लास्ट में टी Y आता है and Y sound is E, because इसको हम ब्रेक करके बोलते हैं थर्टी, ट्वेंटी, फिफ्टी। समझ रहे हैं आप? ये एक ट्रिक है जो आप बच्चों को समझा सकते हैं। मैंने आपको ये एक ट्रिक समझाई है। इस तरह से मैक्सिमम वर्ड्स जो हैं हम इजीली सॉल्व कर सकते हैं कि इनके साउंड हम बहुत इजीली समझ सकते हैं। फर्स्ट, Let's revise. Consonant कब साउंड करता है? जब Y स्टार्टिंग में होता है। This is very simple. Y starting में है तो वो य साउंड करेगा, Y लास्ट में है, वर्ड शॉर्ट है तो वो Y लॉन्ग I sound करेगा। If the word is long and we will break it, then the Y will sound as E. All right. अब जैसा मैंने आपको एक्सेप्शंस के बारे में बताया कि एक्सेप्शंस हर रूल में होते हैं, तो उनके बारे में भी हम बात कर लेते हैं। अब इसके एक्सेप्शंस क्या हैं? Let's see exceptions. See, the word is rely, deny, reply. देखिए इन वर्ड्स को अभी हम टू शॉर्ट में रीड कर रहे हैं। Rely, deny, reply. Still the Y sound is I. देखा आपने, these are the exceptions. ऐसे ही कुछ और एक्सेप्शंस भी हो सकती हैं, तो उसका एक जनरल एक अच्छा सा रूल ये है, सिर्फ फंडा ये है, बच्चे को आप ये समझाइए कि आप ट्राई कीजिए, Y की साउंड य तभी होगी जब वो स्टार्टिंग में होगा। दो ऑप्शंस बस ये हैं, या तो आई या तो ई। दो साउंड्स में बच्चा सिर्फ कंफ्यूज होता है, तो उसके लिए आप सिर्फ इतना कर सकते हैं, जैसे कि आपने जो वर्ड दिया, आप देखिए बच्चे को ऑप्शन दीजिए कि आप अगर आप उसको आई साउंड करेंगे तो वो क्या बनेगा और ई साउंड करेंगे तो आप वो क्या बनेगा, तो वो बच्चा अपने आप समझ जाएगा, क्योंकि बच-, बच्चे की वोकेबलरी इसी तरह से इंक्रीज़ हो जाएगी। तो इसके लिए मैंने आपको एक्सेप्शंस बताया कि अब ये एक्सेप्शंस हैं, इनमें भी हम टू शॉर्ट में वर्ड रीड कर रहे हैं, बट जो आई वाई की साउंड है वो आई साउंड कर रही है इंस्टेड ऑफ ई। इसको हम रेली रीड नहीं कर रहे हैं, डेनी रीड नहीं कर रहे हैं, रेपली रीड नहीं कर रहे हैं, इनकी हम साउंड आई यूज़ कर रहे हैं। So these are few exceptions जो हमेशा रहेंगी।
Now we will read some words having Y at the beginning. Yak, yo-yo, yam, yellow, yogurt, yoga, yummy, yacht, young, yarn. These are few examples in which Y is at the beginning of the word. So it will sound Y. These are the words in which Y is pronounced as long I. जैसे मैंने अभी बताया आपको, वन शॉट में अगर हम वर्ड को रीड कर रहे हैं then Y will be pronounced as long I. My, dry, cry, shy, sly, fry, fly, buy, and many more examples you can read.
Now the words in which Y is pronounced as long E. अभी मैंने आपको जैसे बताया, जब हम वर्ड को टू शॉर्ट्स में रीड करेंगे, मींस ब्रेक देके जब हम रीड करेंगे, then Y will be pronounced as long E. Billy, jelly, sandy, funny, penny, hilly, dolly, lazy, lily, taffy, bunny, candy.
J funny, hilly.
देखा आपने, एग्जाम्पल्स हैं ये कुछ वर्ड्स के जिनमें हम Y की साउंड ई रीड कर रहे हैं। In this question, you will first read the words and check if the Y sound is E or I, and you will take the correct option. So first we will read the words. First word is baby. Baby. So Y sound is I here. Next is dry. Dry. Then Y sound is I. Dry. Next one is puppy. Puppy. Y sound is I here. Next one, fly. Fly. Sound is I. Berry. Berry. Sound is E. And the last one is fry. Fry. Sound is I. Fry. Now in this question, you will read the word and now you will write what is the sound of Y. If it is E or I, you will write it. First word is puppy. Puppy. The sound of Y is E. So we will write E here. Second one, party. फिर टू शॉर्ट्स में हमने वर्ड को रीड किया, पार्टी, तो sound will be E. So third one is shy. In shy, sound of Y is I. Fourth one is sty. Same sty. Y की क्या साउंड होगी? I. Fifth one is berry. Berry. Sound of Y is E. Berry. Sixth is curly. Curly. Sound of Y is E. Curly. Seventh is dry. Dry. Y is I. Y को हम कैसे प्रोनाउंस कर रहे हैं? I.
Now next, eighth one is fly. The sound of Y is I. And the last ninth one is tummy. Tummy. Sound of Y is E. तो आज के लिए बस इतना ही। आई होप आपकी ये कन्फ्यूजन कुछ हद तक दूर हुई होगी। आपको अगर मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए एंड तब तक के लिए thank you so much for watching my video. Bye bye.